नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किसी कंपनी से जो आप लोन लिए, क्या उस लोन को माफ किया जा सकता है, क्या लोन कंपनी आपका लोन माफ कर सकता है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा उपाय बताने वाला हूं कि जिस उपाय को अगर आप करेंगे तो आपका भी लोन माफ हो जाएगा। आप किसी भी कंपनी से लोन लिए, पैसा नहीं चुका पा रहे हैं, टेंशन फ्री रहिए, आपका लोन माफ होगा। बस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जो चीज एक्सप्लेन करने वाला हूं ना, शायद ही आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पर यह जानकारी मिला होगा, क्योंकि मैंने बहुत सारा सर्च किया और मैंने देखा कि कोई भी वीडियो इस टॉपिक पर नहीं बनाया गया। तो फाइनली आज मैं आप लोगों की काफी ज्यादा रिक्वेस्ट भी आ रहा था कि सर मेरे पास पैसा नहीं है, मैं पेमेंट नहीं कर पा रहा हूं, मुझे लोन ऐप्स काफी परेशान कर रहा है, तो कोई ऐसा उपाय बताइए ना जिससे कि लोन माफ हो सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, बट उससे पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल बेल नोटिफिकेशन को भी लाओ करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इंफॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूं। तो फ्रेंड, जब भी आप किसी एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी से लोन लेते हैं और आप लोन का रिपेमेंट नहीं कर पाते हैं तो वहां पे कुछ ना कुछ आपके साथ प्रॉब्लम जरूर होता है। ऐसा तो नहीं है कि जानबूझकर आप पेमेंट नहीं कर रहे हैं। देखिए, अगर कोई ऐसा इंसान है जो जानबूझकर पेमेंट नहीं कर रहा है और अपना लोन माफ करवाना चाहता है तो उसके लिए तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आपका लिए मैं यहाँ पे वीडियो नहीं क्रिएट करता हूँ। मैं उन लोगों के लिए वीडियो क्रिएट करता हूँ जिनको सच में दिक्कत है, सच में वो पैसा का रिपेमेंट नहीं कर पा रहा है, उनको कुछ ना कुछ आर्थिक दिक्कत है, तभी जाके जो है उनको प्रॉब्लम हो रहा है और पैसा का रिपेमेंट नहीं कर पा रहा है। तो एकदम लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो पॉइंट है उसको नोट डाउन कीजिए कि जब भी आप लोन ले, ठीक है, तो एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी से अगर आप लोन लिए तभी जाके ये उपाय आपको करना पड़ेगा। अगर आप नॉन एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी से लोन लिए, जैसे कि चाइनीज ऐप्स वगैरह बहुत सारे प्ले स्टोर पर हैं, वैसे लोन ऐप से लोन लिए तो उसका लोन भैया ऑलरेडी ही माफ रहता है। उसका पैसा अगर आप रिपेमेंट नहीं भी करते हैं तो ना तो आपका सिबिल खराब होता है, ना ही आपके ऊपर लीगल एक्शन होता है, क्योंकि वैसे ऐप जो है खुद फर्जी तरीके से लोगों को लोन प्रोवाइड करवाता है। कम दिनों का लोन देकर यहाँ पे ज्यादा इंटरेस्ट लोगों से लिया जाता है, काफी ज्यादा हरासमेंट भी किया जाता है, काफी ज्यादा ब्लैकमेलिंग भी किया जाता है। तो ऐसे ऐप्स से तो आपको बचना ही चाहिए। ऐसे ऐप्स के बारे में मैं नहीं बताना चाहूंगा, अगले किसी वीडियो में आप लोग को मैं डिस्कस करूंगा। आज का जो वीडियो है उसका मेन टॉपिक है कि एनबीएफसी से जो लोन लिए क्या वो लोन माफ होगा। तो देखिए, माफ करने का एक सिंपल एंड आसान तरीका है और यह तरीका आपको उसी टाइम करना चाहिए जिस टाइम आप लोन अप्लाई कर रहे हैं। देखिए, ज्यादातर लोन एप्स जो क्या करते हैं, अभी जब आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसी टाइम आपको जो है इंश्योरेंस देता है, ठीक है। इंश्योरेंस किस प्रकार का, कि जैसे कि मान लिया जाए कि आप पांच हजार का लोन अप्लाई कर रहे हैं तो वो लोन कंपनी आपको एक प्रीमियम पेमेंट करने के लिए बोलता है। जैसे कि उसमें अमाउंट होगा पचास रुपया, सौ रुपया, और वो पैसा लेने के बाद आपको दो लाख का लाइफ इंश्योरेंस दिया जाता है, ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस। यानी कि अगर आप लोन लिए और आपके साथ कुछ ऐसा घटना हो जाए, जैसे कि आप एक्सीडेंट हो जाते हैं या तो आपका मृत्यु हो जाता है, वैसे कंडीशन में आपके जो फैमिली वाले हैं वो इंश्योरेंस को क्लेम करेगा, और जब क्लेम करेगा तो उसके अकॉर्डिंग आपको पूरा पैसा भी आपको रिफंड मिलेगा, दो लाख का जो इंश्योरेंस क्लेम है, क्योंकि आपने उसका प्रीमियम दिया है, और साथ में जो लोन कंपनी से आपने लोन लिया वो भी लोन आपका माफ हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये कब होगा, जब वो आप इंश्योरेंस बाय किए रहेंगे। लेकिन ये ज्यादातर ऐप्स प्रोवाइड नहीं करवाते और वैसे ऐप से आपको लोन ही नहीं लेना है। लेकिन आरबीआई ने जो है सभी एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनियों को निर्देश दिया है। निर्देश ये दिया है कि जब भी आप किसी लोन ऐप्स में लोन लोगों को प्रोवाइड करवा रहे हैं तो वहां पे क्या करना होगा, आप सभी को एक इंश्योरेंस जो है देना होगा, और इस जो भी इंश्योरेंस आप दे रहे हैं, जो भी कंपनी का प्रोवाइड करवा रहे हैं, उस कंपनी का नाम और उसका पूरा पॉलिसी नंबर वगैरह भी कस्टमर को बताना होगा, ताकि कस्टमर अगर पैसा का रिपेमेंट नहीं कर पाए तो उसका जो पेमेंट है उसके लिए आप परेशान नहीं करेंगे। आपका जो पेमेंट है लोन का रिकवरी आप जो है एजेंसी से कर लेंगे, ठीक है, जो पॉलिसी कंपनी है उस कंपनी से आपका रिकवर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मेन मोटिव है कि अगर आप किसी कंपनी से लोन लिए और आप स्वस्थ हैं, ठीक ठाक हैं और आप पैसा नहीं चुका पा रहे हैं, तो क्या लोन माफ होगा? तो ऐसे कंडीशन में मैं बताना चाहूंगा कि लोन आपका माफ नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे दो कंडीशन है। पहला तो मान लिया जाए कि अगर आप एक्सीडेंट हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं, तब आपका लोन माफ होगा। दूसरा, अगर आपका मृत्यु हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में भी लोन माफ होगा। आपके जो घर वाले हैं उसको परेशान नहीं किया जाएगा, ना ही आपका जैसे कि आपका जो लड़का है, लड़की है या घर वाले रिश्तेदार, किसी को लोन का पैसा चुकाने का जरूरत नहीं है। ये एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी का बात बोल रहा हूँ, बैंक का अलग नियम है, उसके लिए अलग वीडियो में बना के दूंगा आप लोगों को। ये एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी का है, ठीक है। और यहाँ पे जो मतलब स्वस्थ होने के बावजूद भी पेमेंट नहीं कर रहा है तो उनका तो Cibil score खराब होगा, क्योंकि ये एक अनसिक्योर लोन है। अनसिक्योर लोन में कोई भी प्रॉपर्टी वगैरह तो आप गिरवी नहीं रखें, जो कंपनी उसको जब्त करेगा। यहाँ पे सबसे ज्यादा आपको कॉल किया जाएगा, परेशान किया जाएगा, पैसा रिपेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। अगर आप नहीं करते हैं तो आपका जो है सिबिल भी खराब होगा, ठीक है। और साथ ही साथ आपको मैं यहाँ पे और एक बात क्लियर करूंगा कि अगर आप लोन लिए तो आप जरूर कोशिश करें कि टाइम पर पेमेंट करें। अगर पैसा नहीं है तो लोन एजेंट से सही से बात करें, जो रिकवरी के लिए आ रहे हैं उनसे बात करिए, उनको बताइए कि मुझे यहाँ पे कुछ समय देना होगा, टाइम देना होगा, मैं पैसा देने के लिए तैयार हूँ, मेरे पास इस तरह का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो जिन भी भाइयों का ये कमेंट आ रहा था कि सर लोन कब माफ होता है, तो मैंने आप लोगों को क्लियर बताया कि लोन कब माफ होगा और कैसे माफ होगा। लेकिन तभी माफ होगा जब आप पॉलिसी बाय करके रखेंगे, ठीक है, तब जाके आपका माफ हो जाएगा। तो मैंने इस वीडियो के अंदर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दिया। और अगर इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए तो इन्फॉर्मेशन को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमसे कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा, ठीक है। और मैं आप लोगों को और एप्लीकेशन एक बता देता हूं, जो कि मैं हर एक वीडियो में अभी मैं बता रहा हूं कि अर्निंग एप्लीकेशन, घर बैठे अपने मोबाइल फोन से अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे एक लिंक मिलेगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है, है ग्रो। और इस एप्लीकेशन को अगर आप रेफर करते हैं तो एक रेफर करने के बदले में आपको थ्री हंड्रेड रुपीज मिल सकता है, ठीक है।
तो जैसे कि सपोज डेट आप व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक कुछ भी सोशल मीडिया साइट यूज करते हैं, या तो फिर आपके पास 10, 15, 20 फ्रेंड है तो उनको अगर आप रेफर करते हैं तो एक फ्रेंड से आपको 300 रुपया मिलेगा। और अगर आप डेली 5 फ्रेंड को कर रहे हैं तो डेली यहाँ पे आप जो है 1000-1500 तक कमा सकते हैं। यहाँ पे देखिए अकाउंट आपको बनाना है तो अकाउंट बनाने के लिए आपको बिल्कुल फ्री अकाउंट बनता है, कोई भी पैसा नहीं लगेगा। और यहाँ पे आपको रेफर का ऑप्शन दिखाई दे देता है। ऑप्शन को जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आप शेयर करना चाहते हैं वहां पे आप शेयर कर लीजिए। शेयर करने के बाद अगर सक्सेसफुली अकाउंट आपका बन जाता है तो आपको यहाँ पे रिवॉर्ड में दिख जाएगा कि भैया यहाँ पे जो है आपका अकाउंट ओपन हो चुका है। जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ 2416 लोगों का अकाउंट पेंडिंग है। जैसे ही ये अकाउंट मेरा ओपन हो जाएगा मुझे यहाँ पे रिवॉर्ड मिलना चालू हो जाता है, ठीक है, रिवॉर्ड मिलेगा। और इस पैसे को डायरेक्टली आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर जो है विड्रॉल कर सकते हैं, तुरंत आपका विड्रॉल हो जाएगा। और डेली का आप जो है यहाँ से 500 से लेके 1000 तक कमा सकते हैं, लेकिन थोड़ा आपको यहाँ पे मेहनत करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि अगर आप कुछ भी नहीं करेंगे तो पैसा मिलेगा, भाई ऐसा कोई भी एप्लीकेशन नहीं है जो आपको फ्री में पैसा देगा। ये पैसा आपको इसी बात का देता है कि आप इस एप्लीकेशन को प्रमोट करें। और यहाँ पे क्या होता है कि सोशल मीडिया साइट पे ये कहना मुश्किल रहता है कि कितना लोग आपके लिंक से जो है अकाउंट को बना लेंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। सपोज डेट अगर कि आपके फेसबुक पेज पर 5000 फ्रेंड है और उसमें से अगर मान लिया जाए कि 500 लोगों ने भी अगर अकाउंट बना लिया तो 500 इंटू तीन सौ अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को करके दिखाऊं तो देखिए कितना ज्यादा अर्निंग आप ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अगर 500 गुना कितना बताया आपको कि मैं सपोज that कि हंड्रेड रुपीज तो पचास हजार अगर एक सौ रुपया करके मिलेगा सर, साइन अप में आपको मिलता है वन हंड्रेड। और अगर यहाँ पे कोई भी इन्वेस्टमेंट करता है तो थ्री हंड्रेड यानी कि डेढ़ लाख आप कमा सकते हैं। तो सोच रहे हैं कि कितना अर्निंग वाला एप्लीकेशन है और वो भी बिल्कुल फ्री में, एक भी रुपया लगाना नहीं है, ना आपको लगाना है ना जो अकाउंट साइन अप कर रहा है उसको लगाना है। तो अगर आप अकाउंट बनाना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा। और अगर कोई एप्लीकेशन के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर कर बताइएगा, मैं जल्द से जल्द उस पर भी वीडियो बना के आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी।